Hello, myself doctor Vimlesh Gupta और मैं एसोसिएट प्रोफेसर हूँ B N college of engineering and technology में। आज के इस Mathematics 1 के लेक्चर में हम लोग चैप्टर पढ़ने वाले हैं वेक्टर डिफरेंशिएशन, यानी यूनिट 5 हम स्टार्ट करेंगे। और यूनिट 5 में पहला चैप्टर जो डिफरेंशिएशन का है, वेक्टर डिफरेंशिएशन, वो हम लोग इस इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। तो के एस वन जीरो थ्री जो इंजीनियरिंग Mathematics 1 है, उसका सबसे last unit, unit 5 vector differentiation, उसमें हमारा आज का टॉपिक है gradient and its physical interpretation, यानी ग्रेडियंट क्या है और ग्रेडियंट के Physical Interpretations क्या हैं, ग्रेडियंट की मदद से हम क्या सॉल्व कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ें इंटरप्रिटेट कर सकते हैं और क्या हम वैल्यू निकाल सकते हैं, ये सारी चीज़ें हमको सीखनी है इस वीडियो, वीडियो में। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे। ये Mathematics 1 के लिए है, engineering Mathematics 1 K S one zero three के लिए। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं यहाँ से। नेक्स्ट, uh, सबसे पहले कुछ बेसिक डेफिनेशन के बारे में हम देखेंगे कि पॉइंट फंक्शन क्या है, स्केलर पॉइंट फंक्शन क्या है, वेक्टर पॉइंट फंक्शन क्या है, ये बेसिक चीज़ें समझेंगे, फिर आगे की ओर बढ़ेंगे। जैसे हम बात करें पॉइंट फंक्शन पे, तो एक वेरिएबल, कोई भी एक वेरिएबल क्वांटिटी जो, uh, whose value at a point in a region of space, जो डिपेंड करता है किस पे, पोजीशन ऑफ पॉइंट पे, ठीक है। यानी कोई भी वेरिएबल क्वांटिटी जिसकी वैल्यू किसी पर्टिकुलर रीजन में किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे डिपेंड करती है, वो हमारा पॉइंट फंक्शन कहलाता है, ठीक है। ये पॉइंट फंक्शन हमारे दो तरह के हो सकते हैं। अब पॉइंट फंक्शन किस तरह के हो सकते हैं, स्केलर है या वेक्टर है। पहली बात तो डिसाइड हमने क्या किया कि पॉइंट फंक्शन क्या है, यानी कोई भी एक वेरिएबल क्वांटिटी है, वेरिएबल कितने हैं उसमें, एक है या दो है, क्या है, ये आगे की बात करेंगे कि कोई भी वेरिएबल क्वांटिटी जिसकी वैल्यू एक पॉइंट पे किसी दिए हुए रीजन पे डिपेंड करे उसकी पोजीशन पे, उसको हम क्या कहते हैं, पॉइंट फंक्शन कहते हैं। टू टाइप्स के पॉइंट फंक्शन होते हैं, एक को कहते हैं स्केलर पॉइंट फंक्शन, दूसरे को वेक्टर पॉइंट फंक्शन। अब स्केलर पॉइंट फंक्शन क्या है कि एक अगर कोई पॉइंट हमारा P ले लिया, ठीक है, इन स्पेस में, if, uh, to each point P of space in a, uh, region R in space there are corresponding a unique scalar, है ना, कोई एक आपको उसके करस्पॉन्डिंग यूनिक स्केलर मिले जिसको हम क्या कह देते हैं, यहाँ पे एफ पी कह देते हैं। तो F is called the scalar point function. F इसका क्या कहलाएगा, स्केलर पॉइंट फंक्शन कहलाएगा। जैसे हम बात करें कि किसी स्पेस में किसी पर्टिकुलर पॉइंट पे टेम्परेचर, तो टेम्परेचर क्या है, एक स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। Distribution in a heated body, ठीक है, डेंसिटी ऑफ बॉडी, ये सारी क्वांटिटीज हमारी कैसी हैं, स्केलर क्वांटिटीज हैं। यानी उस पर्टिकुलर पॉइंट पे जो हमारे यूनिक स्केलर देता है एफ पी, जो फंक्शन देता है, तो एफ क्या कहलाता है हमारा, स्केलर पॉइंट फंक्शन, जैसे हम यहाँ बात कर रहे हैं कि पर्टिकुलर पॉइंट स्पेस में हमने कोई पॉइंट लिया और उस स्पेस में पॉइंट पे हमें जो क्या निकालना है, टेम्परेचर। तो टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन क्या बताएगा, एक स्केलर क्वांटिटी को डिनोट करता है, ठीक। जैसे हमने अगली बात की कि किसी टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन हीटेड बॉडी में कितना है, टेम्परेचर डिस्ट्रीब्यूशन जो हमारा शो हो रहा है वो किस पर डिपेंड कर रहा है, सिर्फ आपका स्केलर क्वांटिटी है, ठीक है। उसमें टेम्परेचर में डायरेक्शन तो होती नहीं, तो एक केवल आपके पास स्केलर क्वांटिटी है टेम्परेचर, ठीक है। डेंसिटी बात कर लें किसी बॉडी की डेंसिटी क्या है, सकता है, बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो हम यहाँ पे दे सकते हैं स्केलर क्वांटिटी में क्या है। तो हमारा स्केलर पॉइंट फंक्शन यानी हमें पढ़ा पॉइंट फंक्शन क्या है, scalar point function. Point function के दो पार्ट मैंने बोले होते हैं, एक होता है स्केलर और एक होता है वेक्टर। अब वेक्टर पॉइंट फंक्शन क्या है, अगर हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग कोई फिर से हमने पॉइंट लिया पी, हर एक पॉइंट के करस्पॉन्डिंग किसी रीजन are में एक यूनिक वेक्टर पे डिपेंड करे, जहां स्केलर था, वेक्टर जानते हैं आप, स्केलर वेक्टर ट्वेल्थ में आपने पढ़ा कि वेक्टर क्वांटिटी क्या है, स्केलर क्वांटिटी के मैग्नीट्यूड और डायरेक्शन दोनों हैं, तो आपके पास क्या है, वेक्टर। ओनली मैग्नीट्यूड की बात करेंगे तो क्या होगा, scalar. So scalar point function जब पर्टिकुलर पॉइंट को डिफाइन करता है उस पॉइंट को हम पॉइंट फंक्शन कहते हैं और उस स्केलर क्वांटिटी को स्केलर पॉइंट फंक्शन कहते हैं, ठीक है। तो वेक्टर हमारे पास, तो एफ हमारा उस समय क्या कहलाएगा, F is called a vector point function. So अगर वो पॉइंट एफ जो एक वेक्टर को, यूनिक वेक्टर को डिफाइन करे तो उस पॉइंट को हम वेक्टर पॉइंट फंक्शन कहेंगे, ठीक है। और जैसे हम बात कर सकते हैं velocity of a moving fluid, किसी मूविंग फ्लूइड की वेलोसिटी, तो आपके पास क्या गया है, मैग्नीट्यूड भी है और डायरेक्शन भी है। जब फ्लूइड मूव करेगा, मोशन होगा, तो कोई ना कोई डायरेक्शन होगी, तो जैसे ग्रेविटेशनल फोर्स एटसेट्रा। तो ये बहुत सारे एग्जाम्पल हैं जो वेक्टर पॉइंट फंक्शन को डिफाइन करते हैं। सो इस वेक्टर डिफरेंशिएशन चैप्टर के स्टार्टिंग में हम लोग क्या सीख रहे हैं, हम लोग सीख रहे हैं कि किसी भी वेक्टर क्वांटिटी को स्केलर क्वांटिटी कैसे डिफाइन करते हैं, यानी पॉइंट फंक्शन क्या है पहले सीखा, फिर स्केलर पॉइंट फंक्शन सीखे, फिर वेक्टर पॉइंट फंक्शन की डेफिनेशन। तो अभी हम बेसिक डेफिनेशन सीख रहे हैं कि what are the definitions of point function किसे डिनोट करते हैं। तो अगर स्पेस में कोई पर्टिकुलर पॉइंट है जो किसी भी वेरिएबल क्वांटिटी को रिप्रेजेंट करता है, वो वेरिएबल क्वांटिटी में भी स्केलर में भी वेक्टर, तो स्केलर होगी तो स्केलर पॉइंट फंक्शन कहलाएगा और वेक्टर होगी तो वेक्टर पॉइंट फंक्शन कहलाएगा, ठीक है। ये बातें हमने यहाँ पे पहली स्लाइड में सीख रहे हैं, जो हम आपको समझा रहे हैं कि स्केलर पॉइंट फंक्शन क्या है, वेक्टर पॉइंट फंक्शन क्या है। अब बात आती है कि what is the gradient. जैसे हमने बात कही कि ग्रेडियंट, तो ग्रेडियंट है क्या, तो ग्रेडियंट के लिए हम डेफिनेशन पे आते हैं कि gradient of a scalar point function. पहली चीज़ तो हमें इस पूरे चैप्टर में जो आपका वेक्टर डिफरेंशिएशन है, इसमें हम वेक्टर क्वांटिटीज़ को भी स्टडी करेंगे, स्केलर को भी स्टडी करेंगे। सबसे पहली चीज़ है ग्रेडियंट हमें किस क्वांटिटी का निकालते हैं, तो ग्रेडियंट हमेशा एक स्केलर फंक्शन का निकलता है, ठीक है। तो डेल्टा, सबसे पहले तो हम समझे कि डेल ऑपरेटर क्या है। ग्रेडियंट पढ़ने से पहले डेल ऑपरेटर, तो जैसे हम जानते हैं पहले से भी कि this is a differential operator, जिसको डिफरेंशियल ऑपरेटर डेल्टा बोलते हैं। डेल हमारा डिफरेंशियल ऑपरेटर है, इसकी डेफिनेशन है I times del by del x, J del by del y, K del by del z. तो क्या दिख रहा है आपको, ये कैसी क्वांटिटी है, ये वेक्टर है, क्योंकि इसमें क्या है, डायरेक्शन है, तो ये कैसी क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी है।
आई जे के डायरेक्शंस बता रहे हैं एक्स वाई जेड एक्सिस पे साइड पे आपके, तो ये क्या है, वेक्टर क्वांटिटी है। तो ये this is this, uh, del, this is called del operator. ये एक ऑपरेटर है जिसको हम जब किसी स्केलर क्वांटिटी इसके ऊपर ऑपरेट करते हैं तो हमें जो रिजल्टेंट मिलता है वो एक ग्रेडियंट कहलाता है। ठीक है, तो हम बात कर रहे हैं कि डेल ऑपरेटर, डेल ऑपरेटर की डेफिनेशन क्लियर कि वेक्टर डिफरेंशिएशन है। यहाँ पे देखिए चूंकि डेरिवेटिव्स हैं, del upon del x, del upon del y, del upon del z, ये सब क्या है, these are the derivatives. इसीलिए इस ऑपरेटर को क्या बोला है, डिफरेंशियल ऑपरेटर, यानी डिफरेंशिएशन कर रहे हैं, यानी इस ऑपरेटर का नाम क्या दिया गया, डिफरेंशियल ऑपरेटर। तो डेल ऑपरेटर जब हमारी डेफिनेशन क्लियर हो गई तब हम आगे बढ़ेंगे और सीखेंगे क्या कि what is the gradient of an scalar function. कोई एक स्केलर फंक्शन का ग्रेडियंट कैसे निकालते हैं, ग्रेडियंट क्या क्या मायने हैं, कैसे हम फॉलो करते हैं, जरा समझते हैं। तो हमने कहा लेट फाई एक्स वाई जेड एक स्केलर क्वांटिटी है जिसको हम केवल फाई भी लिख सकते हैं, यानी ऑब्वियस सी बात है वो एक थ्री डायमेंशन आपके पास एक्स वाई जेड एक्सिस में है, तो ये एक स्केलर क्वांटिटी है। तो डेल ग्रेडियंट का मतलब हम लिखते हैं, इसको ग्रेड फाई भी लिखते हैं, ग्रेड फाई या डेल फाई लिखते हैं। क्या मतलब होता है कि डेल ऑपरेटर जो आपके पास है, I del over del x, J del over del y, K del over del z पे जब हम फाई क्वांटिटी को ऑपरेट कर देते हैं, और ये फाई क्वांटिटी क्या है, आप चाहो तो यहाँ ब्रैकेट में एक्स वाई जेड लिख सकते हैं, क्योंकि फाई हमारा किसका फंक्शन है, एक्स वाई जेड का फंक्शन है। सो फाई को जब हम ग्रेडियंट डेल ऑपरेटर पे ऑपरेट करते हैं, this is the del operator, इस ऑपरेटर को जब, इस स्केलर क्वांटिटी को जब हम इस ऑपरेटर पे ऑपरेट करते हैं तो हमें डेल फाई मिलता है। अब क्या होगा, इस स्केलर क्वांटिटी का डेरिवेटिव होगा वन टाइम एक्स के रिस्पेक्ट में, सबसे पहले किस पे जाएगा, एक्स पे रिस्पेक्ट में होगा, फिर वाई के रिस्पेक्ट में होगा, फिर जेड के रिस्पेक्ट में, क्योंकि हमारा जो फाई है स्केलर है, ये तीनों वेरिएबल का फंक्शन है, एक्स वाई जेड का फंक्शन है। तो हमें क्या मिलेगा, आई, इसको हम अगर चाहें तो समेशन फॉर्म में भी लिख सकते हैं, I del phi by del x, J del phi by del y, K del phi by del z मिला। We can write it summation I del phi over del x. Summation का मतलब ये तीनों के लिए जाएगा, यानी यही चीज़ हमारा समेशन फॉर्म में हमने लिख दिया। क्या मतलब हुआ, समेशन आई मतलब एक बार आई के लिए, फिर एक बार जे के लिए, जब जे होगा तो डेरिवेटिव किसके रिस्पेक्ट में होगा, वाई, एक बार के के लिए। सो this is, जहां आई जे के आप जानते हैं क्या है, unit vector along the X Y Z axis के अकॉर्डिंग क्या है, यूनिट वेक्टर। सो अभी हमने क्या सीखा कि कोई पॉइंट फंक्शन क्या होता है, स्केलर पॉइंट फंक्शन क्या होता है, वेक्टर पॉइंट फंक्शन क्या होता है। देन हमने बात करी कि डेल ऑपरेटर और डेल ऑपरेटर की मदद से हमने सीखा, क्या सीखा हमने डेल ऑपरेटर की मदद से, how to find a gradient of an scalar function. So फिर से मैं एक बार बताता हूँ, ग्रेडियंट हमेशा एक स्केलर क्वांटिटी को फाइंड आउट करते हैं और जो रिजल्ट मिलता है वो वेक्टर मिलता है। ठीक है, क्या बताया मैंने, वेक्टर जो हम डेल फाई लिखते हैं, डेल फाई, और ये जो स-, मिलता है हमें summation I del phi by del x, इसका समेशन फार्मूला है। ये हमेशा एक स्केलर पे ऑपरेट करते हैं और रिजल्ट जो आता है वो वेक्टर आता है क्योंकि डायरेक्शन है आपके पास या आई जे के में। सो ग्रेडियंट हमें एक स्केलर क्वांटिटी का निकालते हैं और हमेशा रिजल्ट में क्या मिलता है, वेक्टर मिलता है। So this is all about the gradient of an scalar function. Gradient का फॉर्मूला क्या है, कैसे फाइंड आउट करना है, कैसे वर्कआउट करना है, ये हम सारी बातें यहाँ पे वन बाई वन सीखते जाएंगे। अभी बहुत सारी इस पर प्रॉब्लम करेंगे। सो पहली चीज़ हम ये सीख रहे हैं कि how to find a gradient of an scalar function क्या है, ग्रेडियंट उसका कैसे निकालना है, डेल ऑपरेटर क्या होता है, ये सब सीखा हमने। आगे बढ़ते हैं। अब नेक्स्ट चीज़ है हमारे पास Physical Interpretation of Gradient. हमने ग्रेडियंट फाइंड आउट तो कर लिया, इस ग्रेडियंट के मायने क्या है, इसका Physical Interpretation क्या है, उसको भी हम प्रूव करते हैं। हमने कहा कि X Y Z, F of X Y Z एक कोई ये डिफरेंशियल स्केलर फील्ड है, ठीक है, क्योंकि डिफरेंशिएशन हम करते हैं, डेरिवेटिव निकालते हैं, और एफ ऑफ एक्स वाई कोई आपका सरफेस है ये ए बी सी पॉइंट पे। तो एक कर्व हमने लिया सी, अभी नेक्स्ट आगे स्लाइड में हम फिगर दिखाते हैं आपको। एक कर्व सी लिया, उस सरफेस से जो पास हो रहा है किस पॉइंट से, इस पी पॉइंट से पास हो रहा है। तो एक्स हमारा फंक्शन है टी का, वाई फंक्शन है टी का, जेड फंक्शन है टी का, ठीक है। ये आपके पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन आप जानते हैं, डिफरेंशिएशन करते हैं पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन। तो पैरामीटर है किसके रिस्पेक्ट में, X Y Z are the function sign of X Y Z, ठीक है। तो इस कर्व पे एक यूनिक वेक्टर हमें मिलेगा, हम अब जानते हैं आर वेक्टर हमेशा हो गया होता है X I plus Y J and plus Z K. अब अगर ये एक्स वाई जेड टी के फंक्शन है तो हम ऐसे भी लिख सकते हैं X is the function of T I Y T J and Z T K, ठीक है। ये देखिए लिखा हुआ है। तो बस हमने क्या करा, एक्स वाई जेड हमारे टी के फंक्शन थे तो टी के टर्म में लिख दिए। अब अगर हम देखना चाहें कि इसका ग्रेडियंट क्या मिलेगा, तो ये एक आपका कर्व दे रखा है F of X Y Z हमने लिखा था यहाँ पे, देखिए F of X Y Z equal to C लिखा, तो एक्स वाई जेड टी के फंक्शन तो यहाँ पे टी में रख दिए। तो जब ये सब टी के फंक्शन थे हमें क्या निकालना है, ग्रेडियंट का मतलब होता है रेट ऑफ चेंज, है ना। तो हमें डेरिवेटिव निकालना है विद रिस्पेक्ट टू टी, क्योंकि ये सब टी के फंक्शन है। तो टी के रिस्पेक्ट में जब हम डिफरेंशिएट करेंगे तो del by del T of F of X Y Z हो जाएगा। अब आप समझिए, एफ फंक्शन था, एफ फंक्शन है एक्स वाई जेड का, and X Y Z function किसके हैं, तीनों टी के। सो फाइनली एफ फंक्शन किसका हो गया, टी के, लेकिन जाएंगे वाया किसके थ्रू, एक्स वाई जेड के थ्रू। तो हम चेन रूल से लिख सकते हैं, कैसे लिखेंगे, सबसे पहले del F upon del X और del X by del T, del F by del Y, del Y by del T, del F by del Z, del Z by del T. और हम यहाँ पे डी भी लिख सकते हैं क्योंकि एक्स वाई जेड सिर्फ और सिर्फ सिंगल वेरिएबल का फंक्शन है। So we can write also del F upon del X into D X upon D T, ठीक है, del F upon del Y into D Y upon D T, del F upon del Z into D Z upon D T. So ये सब भी हम लिख सकते हैं यहाँ पे इक्वल टू जीरो।
ठीक है। तो जब जीरो दिया था तो हम ये भी लिख सकते हैं, ये भी लिख सकते हैं, क्योंकि एक्स वाई जेड हमारे पास सिंगल वेरिएबल के फंक्शन है। सिंगल वेरिएबल जहाँ पे आएगा वहाँ टोटल डिफरेंशिएशन आएगा, एक से ज़्यादा वेरिएबल है तो हम क्या करते हैं, पार्शियल डेरिवेटिव्स हम यूज़ करते हैं। तो हमने यहाँ पे ग्रेडियंट निकालना चाहते थे, तो हमने क्या अभी तक देखा कि हमने एक एक्स वाई जेड फंक्शन लिया, डिफरेंशियल फंक्शन इस स्केलर फील्ड का, और वो सब टी के एक्स वाई जेड किसके फंक्शन थे, पैरामीट्रिक रिप्रेजेंटेशन टी में, तो हमने वैल्यू रखी और उसका ग्रेडियंट निकालने के लिए हमने उसका डेरिवेटिव निकाला, तो चेन रूल लगाया, ये वैल्यू मिल गई। अब आप देखिए यहाँ से, अब इसको हमने वेक्टर फॉर्म में लिखा। फिर से एक बार हम पिछली स्लाइड को देखें तो इस चीज़ को हम अगर वेक्टर में लिखना चाहें तो हम जानते हैं क्या, since I dot I equal to क्या होता है one, J dot J equal to होता है one, and K dot K equal to one. ये बेसिक चीज़ें हैं जो आप पढ़ के आते हैं। तो I dot I one, J dot J one, K dot K one होता है। तो इसकी हेल्प से हम क्या करेंगे, इसको वेक्टर फॉर्म में लिख दिया, यानी सब जगह F del F by del X I, del F by del Y J, del F by del Z K, और यहाँ पे लगा दिया। तो अब यहाँ पे देखिए जब इनका हम डॉट प्रोडक्ट करेंगे तो मैंने क्या बोला, I dot I को वन लीजिए और I dot J क्या होगा, जीरो होगा, और I dot के क्या होगा, ये भी जीरो होगा। तो इस प्रॉपर्टी को यूज करते हुए आप जानते हैं डॉट प्रोडक्ट कैसे निकलता है। आप ये देखिएगा ये किसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव है, आर का, क्योंकि आर आप जानते हैं क्या होता है, X I plus Y J and plus Z K. जब हम इसको डिफ्रेंशिएट करेंगे del R upon del T या are dash, सो क्या देगा, del X upon del T I, del Y upon del T J and del Z upon del T K. ठीक है, ये लिख सकते हैं, यही चीज लिखी हुई है। तो वो हमने क्या लिख दिया, आर डैश। और जो पहला वाला फंक्शन हमारा दे रखा है ये किसके रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, एक्स वाई जेड के रिस्पेक्ट में। इसका मतलब ये हमारे पास क्या है, delta F R. So del operator आपको पता था कि डेल ऑपरेटर होता है I del over del X J del over del Y K del over del Z. देखिए यही चीज है। अगर हम इसको डेल एफ लिखें नेक्स्ट स्टेप पे, सो क्या आएगा, I del F over del X J del F over del Y and K del F over del Z. यही चीज हमारी यहाँ पे लिखी हुई है। और ये क्या लिखा हुआ है, आर डैश। सो हमारे पास क्या मिल गया कि डॉट प्रोडक्ट किसका किसका, del F dot D R लिख सकते हैं, जो ये चीज लिखी है del R by del T, इसको हम क्या लिख सकते हैं, this is can be written as D R. ठीक है, सो यहाँ पे जो डी आर हमारे पास मिला वो हमारे पास यानी delta F dot D R equal to क्या हो रहा है, जीरो। इसका मतलब ये दोनों एक दूसरे के क्या है, परपेंडिकुलर, ऑर्थोगोनल है। तो देखिए वही मैंने लिखा है कि डेल्टा एफ अगर जीरो नहीं होगा तो ये जीरो नहीं होगा, इसका मतलब आर डैश टी क्या होगा, टेंजेंट की तरह वर्क करेगा। अगर हम कर्व से भी समझे तो ये देखिए आपका ये एक पॉइंट लिया हमने P A B C, delta F P मतलब ये स्केलर क्वांटिटी है, तो स्केलर क्वांटिटी जो है वो इस सरफेस के क्या है, नॉर्मल, यानी ये जो है इसके क्या है, ये आपके पास डेल्टा एफ पी मिल रहा है और ये आपके पास क्या है, डेल्टा एफ एक्स। यहाँ पे ये फंक्शन ले लिया तो ये आपके देखिए टी पॉइंट है, तो ये टेंजेंट क्या हो गया, इसका मतलब टेंजेंट प्लेन पे क्या होगा, सरफेस, यानी ये आपका डेल्टा पी जो होगा, क्या बात निकल के आई कि delta P is orthogonal to every tangent vector at P, यानी जितने टेंजेंट, ये देखिए ये टेंजेंट है आपका, ये टेंजेंट है, तो इस टेंजेंट के डेल्टा पी क्या है, ऑर्थोगोनल, यहां से समझ सकते हैं। तो ऑर्थोगोनल होने के केस में ये क्या हो गया, 90 डिग्री है, तो जितना भी आपका ये, अ, ग्रेडियंट निकल के आएगा तो डेल्टा पी क्या है, पी कोई पॉइंट था, डेल पी क्या मतलब डेल फाई जैसा निकालते हैं तो ये क्या हो गया, ग्रेडियंट। सो ग्रेडियंट जो है वो ऑर्थोगोनल है किसके, टेंजेंट वेक्टर के। देखिए ये आपका टेंजेंट वेक्टर है और ये आपके पास डेल्टा पी है, सो ये हमेशा इसके क्या होगा, परपेंडिकुलर होगा। हम ये कह सकते हैं कि डेल्टा पी वेक्टर हमेशा नॉर्मल टू द सरफेस होगा, यानी जो हम ग्रेडियंट निकालते हैं वो हमेशा उस दिए हुए सरफेस के क्या होता है, नॉर्मल होता है, परपेंडिकुलर होता है। क्लियर। सो हमने क्या पढ़ा कि ग्रेडियंट क्या है, how to find the gradient, first thing, and second thing the physical interpretation of gradient, मतलब हम कैसे किसी फिजिकल क्वांटिटी के ग्रेडियंट का इंटरप्रिटेशन कर सकते हैं, मतलब जो हमारे ग्रेडियंट निकल के आता है that gradient is always normal to the surface, जो आपको सरफेस दिया होगा उसके क्या होगा हमेशा नॉर्मल। तो this is the physical interpretation कि हम ग्रेडियंट क्या कर सकते हैं, हमेशा जो हमारे पास ग्रेडियंट क्वांटिटी निकल के आती है वो हमेशा उसके क्या होती है, नॉर्मल होती है। ठीक है, ये बात समझ में आ गई आपको। नेक्स्ट अब हम इस पर कुछ प्रॉब्लम्स लेके आते हैं। तो हमने अभी तक क्या क्या देखा, ग्रेडियंट, स्केलर क्वांटिटी का scalar point function, vector point function पढ़ा, ग्रेडियंट पढ़ा, ग्रेडियंट सॉल्व कैसे करते हैं, Physical Interpretation पढ़ा। अब हम बात कर रहे हैं इन पे कुछ क्वेश्चंस की। ठीक है, सो, अ, क्वेश्चंस के लिए देखिए, जैसे हमने कहाँ पे यहाँ प्रॉब्लम एक लिखी हुई है कि फाई हमारे पास, देखिए फाई कैसी क्वांटिटी है, scalar, then find the grad phi at the point this. तो ग्रेडियंट निकालना, तो हमने क्या बताया था, ग्रेडियंट डेल फाई होता है, तो डेल ऑपरेटर लिखा, फाई लिख दिया। अब ये पूरी फाई क्वांटिटी यहाँ रख दी, तो इसका मतलब ये एक बार इसका डेरिवेटिव एक्स के रिस्पेक्ट में होगा, एक बार इसका डेरिवेटिव वाई के रिस्पेक्ट में होगा, इसका एक बार डेरिवेटिव जेड के रिस्पेक्ट। जब हम एक्स के रिस्पेक्ट में करेंगे तो एक्स के रिस्पेक्ट में partial derivative six x y आएगा, इस पूरे का एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव यहाँ लिखा है, इस पूरे क्वांटिटी का और कहीं एक्स था नहीं, इस पूरे को आप वाई के रिस्पेक्ट में करेंगे तो वाई वन हो गया, थ्री एक्स स्क्वायर बचा, minus three y square z square आ जाएगा। और जब जेड के रिस्पेक्ट में करेंगे तो हमारे पास माइनस टू जेड आ जाएगा, इसका डेरिवेटिव वाई लिखा है। तो हमने क्या किया, देखिए फिर से स्केलर क्या होता है, एक स्केलर क्वांटिटी का ग्रेडियंट निकालते हैं और जो आंसर आता है वो कैसा आता है, एक वेक्टर आता है, यही मैंने आपको बताया था। फर्स्ट थिंग इज दैट कि we always find gradient of an scalar quantity and वो क्वांटिटी क्या मिलेगी, that quantity must be vector, क्योंकि वो हमेशा आई जे के फॉर्म में आएगी। अब अगर कोई पॉइंट आपको दे रखा है कि इस पॉइंट पे निकालिए, सो उस पॉइंट को सेटिस्फाई कर दीजिए, मतलब यहाँ पे एक्स वाई जेड की जगह पे रख देंगे वन, ये एक्स की जगह पे, ये वाई की जगह पे, जेड की जगह पे रख दीजिए। यहाँ पे रखा हमने, एक्स की जगह पे रखा तो क्या मिल जाएगा, एक्स कितना था वन, और ये वैल्यू वाई की वैल्यू माइनस टू है तो माइनस माइनस आपके पास यहाँ पे minus twelve by minus nine j minus six k sixteen k, ये आपको क्या मिल जाएगा, ग्रेडियंट मिल जाएगा। ठीक है, ये आपके पास क्या निकल के आया, ग्रेडियंट। ठीक है, अब किसी स्केलर क्वांटिटी दी थी, हमने ग्रेडियंट फाइंड आउट कर लिया, और हम इसकी मदद से क्या-क्या सॉल्व कर सकते हैं वो देखते हैं। नेक्स्ट आता है unit vector. Unit vector normal, unit normal vector निकालने के लिए क्या करते हैं, एन कैप फार्मूला है, n cap equal to del phi upon mod of del phi, यानी हम पहले ग्रेडियंट निकालें और फिर उसके मॉडुलस से क्या कर देंगे, डिवाइड, तो हमेशा हमको क्या मिल जाएगा, unit normal to the surface. Greatest rate of increase निकाल सकते हैं कैसे, जो आपका मॉडुलस आता है किसी ग्रेडियंट का वही कहलाता है ग्रेटेस्ट रेट ऑफ इंक्रीज, यानी modulus of any scalar quantity किसका, उसके ग्रेडियंट का, modulus of gradient is known as the greatest rate of increase. ठीक है, फिर थर्ड चीज हम और क्या पता कर सकते हैं कि अगर दो हमारे पास सरफेस हैं phi one and phi two, दो सरफेसेस हैं और उन सरफेसेस के बीच में एंगल हमारे पास कितना है, थीटा है, so we can find that angle between two surfaces. वो कैसे निकलेगा, cos theta equal to del phi one dot del phi phi two upon mod of del phi one del phi two, ये भी निकाल सकते हैं। या हम ये जो एन लिखते हैं तो इसको भी ये फार्मूला लिख सकते हैं हम, cos of theta equal to N one dot N two, ठीक है, upon mod N one mod N two, हम इस तरह से भी इसको लिख सकते हैं। सो यूनिट नॉर्मल जो निकालते हैं उसको हम मॉड से डिवाइड कर देंगे, तो कॉस थीटा चाहे ऐसे रखिए, थीटा को इधर लाएंगे तो कॉस इनवर्स में आ जाएगा। सो हम पहले तीन चीज़ें सीखेंगे कि how, how we find the unit normal vector, greatest rate of increase, और फिर हम पढ़ेंगे एंगल बिटवीन टू सरफेसेस। तो ये तीनों के मैंने फार्मूले यहाँ पे डिस्क्राइब किया, आपको समझाया है। अब हम इन पे कुछ प्रॉब्लम्स करते हैं कि how we find the unit normal vector, greatest rate of increase and angle between two surfaces. दो सरफेसेस के बीच में एंगल कैसे निकालते हैं। सो देखिए फर्स्ट नेक्स्ट प्रॉब्लम हमारे पास है find the unit normal to the surface. तो पहली चीज एट सरफेस दिया आपको, स्केलर क्वांटिटी दिया है, एक पॉइंट दिया है, तो हमने क्या करा यहाँ पे फाई लिखा। हम जानते हैं डेल फाई ग्रेडियंट क्या होता है, हमेशा डेल फाई होता है। Del phi equal to I del by del x, J del by del y and K del by del z. ठीक है, ये फाई पे ऑपरेट करेंगे तो फाई हमने जो क्वांटिटी थी रख दी। अब इस फाई का डेरिवेटिव रखेंगे हम किसके रिस्पेक्ट में, एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में यहाँ लिखा है, वाई के रिस्पेक्ट में ये लिखा है और जेड के रिस्पेक्ट में ये लिखा है, और सभी के साथ आई जे के आएंगे। So this is the unit normal to the surface. अब अगर हमारा पॉइंट जो दिया है उस पर सेटिस्फाई कराना है तो ये पॉइंट यहाँ पे रख दीजिए, ये पॉइंट यानी एक्स वाई जेड की जगह पे क्या रखिए, minus one minus one and two रख दीजिए। So minus one minus one and two रखेंगे तो हमारे पास ये क्या आ गया, डेल फाई। अब हमने आपको बताया कि डेल फाई पता हो गया तो एन कैप क्या होता है, del phi upon mod of del phi. ठीक है, वो ये लिखा है यहाँ पे n cap equals to del phi upon mod of del phi. So del phi upon mod of del phi हमने निकाला minus four I minus twelve J plus fourteen K, और उसके मॉड निकालेंगे तो फोर का सिक्सटीन आ जाएगा, यहाँ one forty four and sixteen add किया तो हमारे पास ये कितना हो गया, ये आपके पास सॉल्व क्या जाएगा, कितना निकाल सकेंगे हम, ये पूरा कैलकुलेट किया है। अगर आप चाहेंगे तो इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हैं। माइनस का फोर आई, माइनस का ट्वेल्व जे, प्लस का फोर के, और यहाँ पे कितना आ गया one forty four, one forty four है और प्लस थर्टी टू, तो सिक्स आ जाएगा, ये सेवन आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है। तो ये आप इससे सिंप्लीफाई कर लेंगे, आपके पास टू है कॉमन कैंसिल करके, और ये वैल्यू आ जाएगी आपके पास सॉल्व होके। सो नेक्स्ट हम देखते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्रॉब्लम है find the angle between the surfaces. अब अगर सरफेसेस के बीच में एंगल निकालना है तो कैसे करते हैं, एक स्केलर हमें दे रखा है फाइव वन, एक स्केलर फाइव टू दे रखा है। सो डेल फाइव वन निकाला हमने, डेल फाइव वन हमने फाइव वन रखा, डेरिवेटिव निकाला और ये पॉइंट रख दिए, यानी जो हमने पॉइंट थे वो पॉइंट सेटिस्फाई करा तो डेल फाइव वन की वैल्यू निकाला, ये सपोज करिए इक्वेशन वन हो गई। एंड इसी तरह से हमारे पास दूसरा सरफेस दे रखा था डेल फाइव टू, इसका डेल फाइव टू निकाला और वो पॉइंट सेटिस्फाई करिए, आपको आता है एक्स के रिस्पेक्ट में इस पूरे का डेरिवेटिव टू एक्स आएगा, वाई के रिस्पेक्ट में टू वाई आएगा, जेड के रिस्पेक्ट में आपके पास वन आएगा क्योंकि यहाँ पे सिंगल जेड है। और ये पॉइंट जब रख देंगे टू माइनस वन टू, तो ये आ जाए आपके पास four I minus two J minus K. Simple calculation है। सो हम एक्स वाई जेड की जगह पे पॉइंट रखेंगे तो टू फोर आई आ जाएगा, यहाँ पे माइनस वन रखेंगे टू जे और माइनस का फोर किया जाएगा। So this is the del phi two, suppose करिए इक्वेशन टू आ गया। सो एंगल हमारे पास कैसे सॉल्व करते हैं, एंगल के लिए हमें पता है cos theta equal to cos inverse del phi one dot del phi two upon mod del phi one mod del phi two. Del phi one रखा, डेल फाइव टू रखा, इनके बीच में क्या है, डॉट प्रोडक्ट है और नीचे इनके मॉडुलस हैं, ठीक है। सिंप्लीफाई कर देंगे तो आपके जब सॉल्व करेंगे तो फोर फोर या सिक्सटीन, यहाँ two two four and minus four, four cancel हो गया, ये आपका फोर फोर कैंसिल हो गया और यहाँ पे सिक्स से आपके पास थ्री बचा और ये एट आया। So eight upon three root twenty one. So we can find the angle between. तो हमने क्या पढ़ा कि हम एंगल निकाल सकते हैं, ग्रेटेस्ट रेट ऑफ इंक्रीज निकाल सकते हैं। जैसे नेक्स्ट प्रॉब्लम हमारे पास है, what is the greatest rate of increase, greatest rate of increase इसका निकालना है, पॉइंट दे रखा तो हमने डेल फाइव वन लिखा, यू की वैल्यू रख दी, एक्स के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव, वाई और जेड के रिस्पेक्ट में डेरिवेटिव लिखे, इस पॉइंट पे निकाल दिया तो डेल फाइव मिल गया। और इस डेल फाइव का हमें ग्रेटेस्ट रेट चाहिए था, तो ग्रेटेस्ट रेट के लिए क्या करेंगे, इसके मॉड से मॉड निकाल लेंगे, यानी मॉड आप जानते हैं टू का कितना था फोर, नाइन का एट्टी वन एंड थ्री सिक्स का आ जाएगा स्क्वायर थर्टी सिक्स। ऐड करेंगे तो आपके पास अंडर रूट वन ट्वेंटी वन आएगा और वो आपके पास कितना हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा, ठीक है। सो हमने एक और चीज़ पढ़ी कि ग्रेटेस्ट रेट ऑफ इंक्रीज निकाल सकते हैं, एंगल बिटवीन टू सरफेसेस निकाल सकते हैं और आपके पास यूनिट वेक्टर निकाल सकते हैं। नेक्स्ट हम यहाँ पे पढ़ने जा रहे हैं कि ग्रेडियंट किसी आर की फॉर्म में अगर दे रखा है तो कैसे निकालेंगे। आर आप जानते हैं आर वेक्टर होता है X I plus Y J plus Z K. तो हमें यहाँ पे दो क्वेश्चन मैंने लिखे हैं, F R equal to R की पावर एन और F R equal to log R. This is also scalar and this is also scalar. जब हम इसके ग्रेडियंट निकालेंगे तो सबसे पहले हम यहाँ पे आर से आर स्क्वायर निकालेंगे, वो क्या होगा आर डॉट आर, तो आर डॉट आर कर लेंगे, यानी क्या आएगा, I dot I यानी x square plus y square plus z square. अब इनके अगर डेरिवेटिव मैं निकालूं, del r upon del x यहाँ से निकालूं, वो कैसे आएगा, ये r square equal to x square plus y square plus z square दिया है, डिफ्रेंशिएट कर दीजिए किसके रिस्पेक्ट में, एक्स के रिस्पेक्ट में, तो यहाँ से आएगा two r del r upon del x equal to क्या आएगा, टू एक्स। सो यहाँ से del r upon del x क्या आ जाएगा, x upon r, two two cut गया। सो एक्स अपॉन आर, ऐसे y upon r z upon r निकाल लिया। और नेक्स्ट स्टेज पे हमने डेल्टा आर निकाला, तो देखिए ग्रेडियंट क्वांटिटी हमारी थी, यहाँ रख दिया, इसका डेरिवेटिव एक बार एक्स के रिस्पेक्ट में रखा, और चूंकि आर है तो आर के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएट कर दिया, आर की पावर एन का डेरिवेटिव क्या हो गया, एन आर की power n minus one del r upon del x, n r की power n minus one del r upon del y, n r की power n minus one del r upon del z. अब del r by del x, del r by del y, del r by del z की वैल्यू पीछे आप निकाल चुके हैं, हमने निकाली है। ये देखिए, ये del r by del x, del r by del y, del r by del z की वैल्यूज हमने रख दी। यहाँ पे क्या, x upon r, y upon r, z upon r. और आप जानते हैं इससे पूरे से आर कॉमन लेंगे बाहर तो एक पावर नीचे कम हो जाएगी, एन आर की पावर एन माइनस वन है अपॉन आर है तो कितनी पावर बचेगी, माइनस टू। और x i plus y j plus z के हमारे पास क्या आएगा, ये आर हो जाएगा, क्योंकि आर हमारे पास क्या होता है, x i plus y j and plus z k. तो हमारे पास ये क्या निकल के आया, एन आर की power n minus two vector r, ठीक है। सो ग्रेडियंट हम क्या सीख रहे हैं, पहले तो हमने आर वाले फंक्शंस का ग्रेडियंट कैसे निकालते हैं, तो आर हमने सीखा कैसे निकाला, r square r dot r से निकाला और फिर ये सॉल्व कर दिया। इसका बी पार्ट देख लेते हैं। अब लॉग आर का ग्रेडियंट चाहिए था तो यहाँ पे लॉग आर लिखा, तो लॉग आर का डेरिवेटिव आर के रिस्पेक्ट में रख दीजिए और del r by del x, r के रिस्पेक्ट में लॉग आर का डेरिवेटिव अगर हम डेल बाई डेल आर करेंगे लॉग आर का तो क्या होगा, वन बाई आर, ये लिखा है वन बाई आर, और आर एक्स के रिस्पेक्ट में किया तो del r by del x, one by r किया तो del r by del y, one by r किया del r by del z, और del r by del x, del r by del y, del r by del z की वैल्यू हम पीछे निकाल चुके हैं, x by r, y by r and z by r. किसकी वैल्यू थी, del r upon del y की और del r upon del z की। सो ये वैल्यूज यहाँ पे रख दी। फिर से सेम प्रोसेस क्या, नीचे से आर कॉमन ले गए तो आर स्क्वायर हो गया, और ये क्वांटिटी हमारे पास क्या होती है हमेशा, आर होती है x i plus y j and plus z k, ये रख दिया। So this is the gradient of logarithmic r. So इस पूरे वीडियो में हमने क्या पढ़ा है कि ग्रेडियंट कैसे निकालना, ग्रेडियंट का Physical Interpretation क्या है और उसकी मदद से हम कैसे उस पर कुछ प्रॉब्लम्स करी जिसमें हमने क्या क्या सीखा, यूनिट वेक्टर निकालना सीखा, ग्रेटेस्ट रेट ऑफ इंक्रीज निकालना सीखा, और हमने क्या निकालना सीखा आपको ग्रेटेस्ट रेट ऑफ इंक्रीज के बाद हमने क्या सीखा वहाँ पे एंगल बिटवीन टू वेक्टर्स। कुछ और प्रॉपर्टीज़ हैं जिनमें हम ग्रेडियंट को यूज़ कर सकते हैं, जैसे डायरेक्शनल डेरिवेटिव, वो हम नेक्स्ट उसमें करेंगे। तो नेक्स्ट लेक्चर में हम वो कंप्लीट करेंगे कि how can we find the directional derivative of an scalar quantity. Thank you so much.